हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे machine tool और उसके क्लासिफिकेशंस। तो machine tool क्या होता है? machine tool जो कि Machining में यूज़ होता है। और Machining क्या होता है? जैसे हमें किसी मेटल के ब्लॉक से कोई प्रोडक्ट बनाना है तो उस cutting tool का यूज़ करके उसमें जो अनवांटेड मटेरियल है उसको हम रिमूव करते हैं। तो उसके लिए जो अलग-अलग प्रोसेस अप्लाई होती हैं उसको हम Machining बोलते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं what is machine tool. A machine tool is a machine for shaping और Machining metal और other rigid materials, usually by cutting, boring, grinding, shearing और अदर फॉर्म्स ऑफ फॉर्मेशन। यानी machine tool एक मशीन है जो कि किसी मेटल या कठोर मटेरियल के लिए शेपिंग या Machining के लिए यूज़ होता है। जैसे कटिंग हुआ, बोरिंग, ग्राइंडिंग, शियरिंग या किसी अदर फॉर्मेशन के लिए जो यूज़ होता है उसको हम machine tool बोलते हैं। अब हम इसके क्लासिफिकेशन को देखेंगे। Classification of cutting tools. The cutting tools used in metal cutting can be broadly classified. यानी जो cutting tools metal cutting में यूज़ होते हैं उनको इस प्रकार क्लासीफाई किया गया है। फर्स्ट है सिंगल पॉइंट टूल्स। यानी सिंगल पॉइंट टूल्स क्या होता है? Those having only one cutting edge. यानी वे टूल्स जिनमें केवल एक कटिंग एज होते हैं उनको हम सिंगल पॉइंट cutting tools बोलते हैं। यानी जैसे अगर हम बात करें तो हमारा जो lathe machines हुआ, बोरिंग टूल्स हुआ, इनमें ये यूज़ होते हैं। एग्जाम्पल देखें तो लेथ टूल्स यानी जो हमारे lathe machine में जो टूल्स यूज़ होते हैं वो सिंगल पॉइंट टूल्स होते हैं। सेपर टूल्स यानी सेपर की मशीन में जो यूज़ होते हैं वो भी सिंगल पॉइंट होते हैं। प्लेनर टूल्स और बोरिंग टूल्स, तो ये इसमें इन मशीनों में जो भी टूल्स यूज़ होते हैं वे सिंगल पॉइंट टूल्स होते हैं। नेक्स्ट है multi point tools, those having more than one cutting edge. यानी ऐसे टूल्स जिनमें एक से ज़्यादा कटिंग एज होते हैं उनको हम मल्टी पॉइंट cutting tools बोलते हैं। जैसे हमारा मिलिंग कटर्स में और ग्राइंडिंग व्हील्स हुआ, ये मल्टी पॉइंट टूल्स में होते हैं। एग्जाम्पल हम देखें तो milling cutters, drills, broaches, grinding wheels etcetera. तो ये जो हमारे मशीन्स हैं इनमें जो टूल यूज़ होता है वे मल्टी पॉइंट टूल होते हैं। The cutting tool can be classified according to the motion. यानी उनके मोशन के अकॉर्डिंग हम cutting tool को और भी क्लासीफाई कर सकते हैं।
फर्स्ट है लीनियर मोशन टूल्स, यानी ऐसे टूल्स जो कि एक लंबाई के अनुरूप कार्य करते हैं या कटिंग करते हैं। जैसे हमारे lathe machine में जो टूल्स यूज़ होते हैं वो लीनियर मोशन टूल्स होते हैं। शेपिंग मशीन में जो टूल्स यूज़ होते हैं वो भी लीनियर मोशन टूल्स होते हैं। एग्जाम्पल देखें तो लेथ यानी lathe machine में boring, broaching, planing, shaping tools, यानी इन मशीनों में जो टूल्स यूज़ होते हैं वो लीनियर मोशन टूल्स होते हैं। सेकेंड है रोटरी मोशन टूल्स, यानी जो चक्रीय होते हैं, जैसे हमारे मिलिंग कटर्स, ग्राइंडिंग व्हील्स में जो टूल्स यूज़ होते हैं वे रोटरी मोशन टूल्स होते हैं। Example milling cutters, grinding wheels, यानी ये जो टूल्स हैं ये रोटरी मोशन टूल्स हैं। और उसके बाद लास्ट है लीनियर एंड रोटरी मोशन, यानी जो एक लंबाई के अनुरूप और चक्रीय रूप में दोनों के रूप में वर्क करते हैं उसको हम linear and rotary motion tools बोलते हैं। जैसे अगर एग्जांपल देखें तो ड्रिल्स यानी बोरिंग हेड्स एक्सेट्रा, यानी जो हमारी ड्रिलिंग मशीन होती है वो एक लंबाई के अनुरूप भी और चक्रीय रूप में भी कटिंग करती है। तो इस वीडियो में हमने देखा machine tool क्या होते हैं और उनके क्लासिफिकेशन को। तो हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए।